हेलो गाइज वेलकम बाइक और यूट्यूब चैनल स्टार का स्टेट उपाएं दोस्तों इस वीडियो हम लेकर आप सभी के लिए कलास्ट्रोल वालों के लिए मौस्ट भीविया उब्जेक्टिव कोश्चन जो आप लोगों के एक्जाम होने वाला है दोस्तों इस वीडियो चैनल को सब्सक्राइब कर लिए तैक इसी तरह से आप लोगों के लिए मैसमेटिक्स इसके बात कैम स्टी वाइन पाफिल और इसाप निए ना को मिलेंगे दोस जितने वी तक मैंने आप लोगो वीडियो अपलोट किया है उसे पहले जो पहला वीडियो था दोस्तों देख लीजे क्योंकि वह भीहार बड़के दोरा जारी ऑफीसेल मोडल सेट था ठीक है उससे काफी सारे कोशन में आप लोगों को मिलेंगे ही मिलेंगा और इस सेट से काफी इंपोर्टेंट कोशन मिलेंगे दोस्तों आप लोग वीडियो को लाइक जरूर करना सेर भी कर दिवेडियों और वीडियों हैं जोर स्कूरें कि किसी आवेसित खोखले गोले की अंदर engineer फ्रहोथ होता है न इस पर यहाँ यहाँ जयां पर तो यहाँ पर नहीं होता है यह दोस्तों पर के stop मुझ्धार वह सो यह जिस्डारइंस और देने सीडर वह फैरा तरषी सगहिंदक यहाँ हएं तो यहाँ पर व्ल्ट का मांज दे दिया है 1 व्ल्ट तो इसका सिंपल फर्मूला होता है दोस्तों चार्णे-कानने का Q is equal to C भी ठीक है और C जो है दिया है 1 माइक्रो फेराड और पोटेंशल दिया है 1 व्ल्ट तो यहां से जो है चार्ज का भाल्यू निकल जाएगा 1 माइक्रो कुलम तो द करींग कॉष्nelle का रिए सर्व एक्षेटर जो है वो एक्सिदा करते राता है थिख है तो तीन का जो इसर्ए अंसरों के यहांपर भी एक्सिदा क्षेट राता का यहां टो टो इनर्जी-वा-ट brings जो करते हैं तो चार का सही आंसर होगा भी अगला कोशन देखते हैं अगला कोशन है कि लेंज का नियम की संद्रक्षन से संबंदित है लेंज लॉइज एस्टियेटेड विद प्रिंस्पल आफ कंजर्वेशन और किसका दोस्तों तो जहें लेंज कर लोग जहें इनर्जी के कंजर्वेशन पर अधारीत है तो पांच का जहें सही आंसर होगा यहां पर सी इनर्जी अगला कोशन देखते हैं अगला कोशन है कि मुक्त अकास का पारावाज दिता का कमान होता है तो फिरी एस्पेस के परमिटी के विटी का वहलू होता है दोस्तों जिसको हम अगला कोशन देखते हैं तो इनर्जी का फरमूला आपको मालूम है दोस्तों जैसे की माइक्रोब फरад चाहर देखते हैं यसको लिए ओडंगे एक यहाँ अब यहां से क्लेशन चिर्णे करेंगे दोस्तों और माइक्रोफेराड है तो आप इनको लिख सकते हैं तेमकर माइन्स दें सके हैं मनकों इसको लिगते हैं 50 x 2 ठीक और यह जो है टेन के 1-6 और यह 10 पीण सकते हैं यहां से दोस्तों आप देख सकते हैं यह आ गया आपके पास energy का formula 5 by 2 into 10 के power minus 6 और यह 10 के power जो है 3 हो जाएगा ठीक है तो यहां से आप देख सकते हैं 2.5 into 10 के power minus 3 जो जो है इसका सही answer होगा तो 7 का सही answer होगा यहां पर B अगला question देखते हैं के दोस्तों कि वानडी ग्राफ जेनेटर एक मसीन है जिसके द्वारा उत्पन्य होता है वानडी ग्राफ जेनेटर справ वंच देखते हैं एक तार में और ludzi ब्रहीं तोस्ता है यह इलेक्ट्रोन का आवेस जो है 1.6 इंटू 10 के पावर माइनस 19 कुलम हो तो तार के किसी कार से पर 30 सकेंड परवाहित इलेक्ट्रोन की संख्या कितनी होगी तो यहाँ पर दोस्तों आपको बताना है इलेक्ट्रोन की संख्या ठीक है तो देखें चार्ज का सबसे परले फर्मूला लिखते लेते हैं Q is equal to IT होता है फर्मूला और टैम दे दिया है per second याँ एक सकेंड में निकालना है और Q का एक फर्मूला एक भी होता है दोस्तों N E, N जो है नमर आप चार्ज है और E जो है इसका जो है चार्ज है तो यहाँ से अगर इसका नमर आप इलेक्ट्रोन लिखेंगे तो IT वट्टे हो जाएगा E E जो है इलेक्ट्रोन का चार्ज है I कमांद कितना दिया है दोस्तों 1 एम्पियर दिया है टैम दिया है 1 सेकेंड में निकालना है और E का जो है चार्ज कितना दिया है चार्ज का भालू दिया है 1.6 इंटू 10 के पावर मैंनस 19 तो आप इसका कल्कुलेशन करेंगे दोस्तों तो आपके पास आंसर आ जाएगा 6.25 इंटू 10 के पावर मैंनस 18 तो 9 का जो है सही आंसर हो यहाँ पर B अगला कोशन देखते हैं अगला कोशन है कि Danmo के कार्ज का सिधानत अधारीत है The Working Principle of Danmo Depends तो Danmo का जो है Working Principle है दोस्तों वो Electromagnetic Induction पर आधारीत है तो 10 का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर B तो Electromagnetic Induction जो है इसका जो है खोज किया था दोस्तों फराडे नामक सेंटिस ने बिदुत्य चुम्बक्य प्रेणा का खुज किया था तो 10 का सही आंसर हो यहां पर B अगला कोशन देखते हैं अगला कोशन है कि 64 identical drops each of the capacity 5 macrofarad combined two form a big drop the capacity of big drop will be तो यहां पर दोस्तों बरीब बूंद का जो है गहन मूल निकालेंगे cv जो है capacity of big drop और cs जो है capacity of small drop तो आपको यहां पर cs निकालना है C B निकालना है तो C B निकालना है और C S का भालू कितना दिया है दोस्तों C S यानि Small Capacitance दिया है 5 Macro Farad और N का भालू दिया है 64 और इसका घंबूल निकालेंगे दोस्तों तो 5 into आ जाएगा 4 ठीक है तो यहां से हो जाएगा 20 Macro Farad इसका अंसर हो जाएगा बड़े Capacitance का बड़े बुंद का Capacitance तो 11 का जो है सही आंसर हो यहां पर C 20 Macro Farad अगला कोशन देखते हैं अगला कोशन है कि परकास के एक माध्यम से दूसरे माध्यम में परवेश करने पर अच्छा राता है ले लाइट इंटर्स फ्रों तो 12 का जो है सही आंसर होगा यहां पर A frequency अगला कोशन देखते हैं अगला कोशन दोस्तों कि 5 ओम परतिरोद के एक तार से जिसका विवांतर जो है 7 वोल्ट है तो 20 मीटर तक धार परवाहित होती है तो उत्पन उस्मा होगी तो यहां पे दोस्तों आपको क्या निकालना है हीट कितना पर दूस होगा तो वह हीट को निकालना है ठीक है तो एक का फर्मूला होता है दोस्तों यह फर्मूला आप याद रखिएगा भी स्कॉाइर इंटू टी बटे 4.2 इंटू आर 4.2 से इसलिए मल्टिप्लाइ किये दोस्तों क्योंकि हमको कैलोरी मिलाना है आर जो ह ट्केन में लिखेंगो तो साढस से जो है गुना कर देंगे इसमें 4.2 हो गया और रिसिस्टेंट कितना दिया है दोस्तों वह दिया है 5 ठीक है यहांस दस रोभ उड्राइँगे तो यहां से हो जाएगा सेवन चैवन फोट टिनन्न और यहां से यह हो जाएगा 6 से कर जाए है यहां से 10 कर जाएगा और यह कर जाएगा पांदोनी 10 तो यहां से आप देख सकते हैं तो आप इनको याद रखिएगा चलिए अगला कोशन देखते हैं अगला कोशन है कि का मातरक है दोस्तों ओम ठीक है जो रेसिस्टेंस का होता है वह भी रेक्टेंस का वही मातरक होता है तो फोटिन का सही आंसर होगा यहां पर भी ओम अगला कोशन देखते हैं अगला कोशन है कि योगिक सुक्ष्मदर्शिक की लंबाय बढ़ाने पर इसकी आवर्धन शम्ता अगला कोशन है कि एक प्रिज्म से गुजरती प्रकास की किरन के लिए आपतन कौन आईवन है तथा निर्गत कौन आईटू है इमर्जेंस एंगल से बढ़ा होना चाहिए आईवन का भैलू तो सोलो का यहां पर बी आईवन ग्रेटर दन आईटू चलिए अगला कोस्तन देखते हैं अगला कोशन है कि दास्मिक संख्याट 25 को दुविधारी में लिखने पर उत्तर होगा देमिशन नमबर ओफ डिस डेसिमल नमबर 25 इन बैनरी विल भी तो देखिए दोस्ते इसको बैनरी नमर में करना है 25 को तो देखिए इसका सिंपल है आपको बता देते हैं दो से जो है इसमें डिवैड करें तो इसमें ठीक है और कोई से नहीं बचेगा तो यहां पर से सोगाँ जीटो फिर यहां पर तीन से लगेगा फिर विक़UST他श लग जाएगा और एक जैश भी बच जाएगा तो इस तरह से आप डेक सकते हैं फिर नीचे से उपर जाएंगे तो यह क وन उन है तो यहां पर दोस्तो इलेग्ट्रिव फिलक्स का मन बताना है तो इलेक्ट्रिव फिलक्स को दोस्तों हम में से सुचित करते हैं ठीक है और इसका फर्मूला होता है इन्टिफी फिल इन्ट एर्या तो सकते हैं दिए क्षेब है र Almighty पडू से हो जाएंगा और याद से ठीक है, Newton meter per column और यहाँ पर 4 pi बच गया 4 pi तो यहाँ से आप देख सकते हैं और स्वरी दोस्तों यहाँ पर इलेक्टिव फिल का फ्रोमला हता है 1 by 4 pi epsilon 0 r a square into q और q का value दिया है यहाँ पर 10 10 दिया है और micro लगा है तो 10 के power minus 6 लिख देंगे यहाँ पर गटा लेंगे तो वो हो जाएगा 10 के power 4 यानि कि 36 pi into 10 के power 4 Newton meter square per column तो 18 का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर दोस्तों ठीक है आप जो है फर्मूला याद रखिएगा तो आपका calculation यहाँ पर सही हो जाएगा अगला question देखते है कि hydrogen spectrum की जो होता है दोस्तों वो होता है बालमर स्रीज जो है बीजूबल रीजन में आता है तो 19 का सही आंसर होगा यहाँ पर डी बामर स्रीज अगला question देखते हैं अगला question है कि परकास की रन के तीखे कोर पर मूर्ने की घटना को कहते हैं अगला question देखते हैं अगला question है कि नीचे दिए गए परिपद खंड में सिरीज में आ गया इसका सिरीज में होता है का सील का creation का सीराभ ग्राफ यहां से जाँ फार और यानि कि ट्वाई नं नैन ल्र मासव का और यहां पर देखते हैं अगला question है कि the relation between geometrical length and magnetic length ठीक है चुमबक्किय की जामिती लंबाई LG और चुमबक्किय लंबाई में संब्ध होता है तो इसका संब्ध होता है दोस्तों LM is equal to 5 by 6 LG LM is equal to 5 by 6 LG जो है इसका सही relation होता है तो 22 का जो है सही answer होगा यहाँ पर D अगला question देखते हैं अगला question है कि the refractive index of water and glass जो है दिया है इसका 3 by 2 and 4 by 2 respectively the critical angle for lateral entry from glass to water glass into water दोस्तों यहाँ पर इसका क्रांति कुन बताना है कि कितना होगा तो इसका सैंसी जो है दोस्तों इसका simple formula होता है 1 by mu ठीक है मियू जाहे रिफ्रेक्टिव इंडेक्स है सैंसी जो है critical angle है तो देखते हैं दोस्तों आप इसमें inversely relation है दोनों में जब इसका सैंसी निकालेंगे दोस्तों मान पूट करेंगे मियू का तो सही आंसर आपका आजाएगा ए सैं इंवर्स ने बाले एक तो 23 का सही आंसर होगा यहां पर ए अगला कोशन देखते हैं अगला कोशन है कि इन यंग डवल अगला कोशन देखते हैं अगला कोशन है कि एक उत्तर लेंज जो है 24 सेंटीमेटर के दूरी पर एक वस्तू का जो है तिन गुना आवर्धित कालपनिक परत्वीं बनाता है तो लेंज की है फोकस दूरी बताना है देखें दोस्तों यह जो है उत्तर लेंज है कन्वेक्स लेंज है तो इसका जो मैंगनिफाइंग पावर होता है मियू इसकल टू सॉरी एम नोट इसकल टू वन प्लस दीवा य जो है दोस्तोंौ इसके बीच का टिस्टेंस है को यहां पर यहां पर यहां पर रही दोस्तों आपक करेंगे दोस्तों यहां पर यहां पर कोई आंसर नहीं है लेकिन इसका सही आंसर होगा 12 cm अगला कोशन देखते हैं कि the necessary condition for resonance in LCR circuit तो LCR circuit में दोस्तों इसका resonance के लिल कंडिशन होता है वह होता है ओमेगा यल इसकल टू वन वाय ओमेगा सी यहां वाय सी के बरावर हो जाता है तो जो है कि i is equal to i note into sine omega t ठीक है तो यहां पर सबीकोस दिया है तो कोस omega t दिया है तो ओमेगा का फालु यहां पर दिया है दोस्तों 100 पै ठीक है और एक ओमेगा का और हमेगा वायलु हता है टू पाइअब ठीक है तो यहां से आपको फ्रकुएंसी निकाल सकते है आराम से हम्रेप बी अगला कोशन देखते हैं कि बुस्टर का नियम है तो बुस्टर का नियम है दोस्तों मियू इसकाल टू टेन आई पी खिक है आई जो है एंगल ओफ फोलराजेशन है और मियू जो है इसका रिफ्रेक्टिव एंडेक्स है तो 28 का सही आंसर हो यहां पर सी मियू इसकाल टू हो जाता है तो 29 का सही आंसर होगा यहां पर भी जब बिटार डिके होता है तो अगला कोशन देखते हैं अगला कोशन है कि हुच आप दा फोलूइंगे आई देखिए दोस्तों जिसका इनर्जी हाय होगा उसका वेवलेंथ जो होगा बहुत ही कम होगा तो इस सभी में जो ह गामा रे का इनर्जी सबसे हाय होता है इसलिए इसका वेवलेंथ जो होगा सबसे कम होगा तो 30 का जो है सही आंसर होगा यहां पर C गामा रे अगला कोशन है कि डी ब्राउगली एवं संबेग P के बीच में संबंध है तो रिलेशन बिट्विन डी ब्राउगली वेवलेंथ और मुमेंटम के बीच में तो इसका रिलेशन है दोस्तों लेंडा इसल्टू जो होता है एक पी होता है खीक है तो यहां से जहां सही आंसर होगा यहां पर 31 का बी अगला कोशन देखते हैं अगला कोशन है कि कोर ओफ टांसफर्मर इस मेड़ आप टांसफर्मर का जो कोर हो इसलिए नोट एक्सिलिरेटटेट नहीं और इसलिए तो 33 का अंसर होगा यहां पर बी निट्रौन आपक दो पर मानूँरं की पर मानु संख्या कानूपाथ इतना है तो उनकी तिरजया कानूपाथ होगा यहां पर होना चाहिए प्रविमान स्ड़ना होता है जेट के पावर का एक के पावर का 1 री होता है तो यहां पर मास होगा तो यहां से इसका तिरजया का भालू आ जाएगा ओन वै थिरी तो 24 का जो है सही आंसर हो जाएगा ए ओन अनुपाद थिरी अगला कोशन देखते हैं अगला कोशन है कि फिर्ट्वेंशी रेंज फोर ग्राउंड वेव शूट भी तो फिर्ट्वेंशी रेंज जो होना तो यहां पर दोस्तों वर्क डान बताना है तो वर्क डान का सिंपल फ्रमूला होता है पी इंटू ओन मैनस कोश ठीटा तो 36 का सही आंसर होगा यहां पर ए अगला कोशन देखते हैं कि एंट टैप के अर्चालक में मुकधारा का वाहक होता है दा मेजरिटी क्रेंट केरियर इन टैप शर्ण कंडेक्टर तो एंटेप में दोस्तों इलेक्ट्रों जादे मात्रा में होता है ठीक है वही जो है करेंट के लिए रिस्पोंसिबल होता है तो 37 का सही आंसर होगा यहां पर सी इलेक्ट्रों कि अगला कोशन देखते हैं अगला कोशन है कि वीच आप फूलो Nucleus of elements इसका Devas मास दे दिया है और इतोमिक नंबर दे दिया है फुर्स जो है इमिरेकर नएंटर पार्टिकल बिटा इलेकर पार्टिकल लृँ अगर बिटा दे निकलता ख лич मैं सबसे कर दो से और यहां पर देख तो यहां पर बताना है टो केबल एटोमिक नमर में क्या चेंज होगा ठीक है तो अलफा से जो है अलफा की रह निकलता है तो आटोमिक नमर दो से कम हो जाता है ठीक है यानि जो दिया है तो यहां पर आटोमिक नमर दिया है 84 इसमें से जो है दो घटेगा और जो कहता है कि एक बीटा भी निकलता है तो बीटा निकलने पर एक बेर जाता है ठीक है एक बर जाता है तो यहां से जो हो गए आपके पास आंसर हो जागा 83 यानि जो नाया नुकलियस बनेगा तो उसका एगला कोशन देखते हैं, अगला कोशन है कि किसी परिपत का परती रोज फिप्टीन लोम है कर दe। की परिपत का व्हार फीक्टर बताना ना है तो लестप्ष। I Jr is 12 और मेड़ीच तो यहां सोहज़ेगा 4 by 5 यानि कि 0.8 तो 41 का जो है सही आंसर होगा यहां पर B अगला कोशन देखते हैं कि परकास तरंगों के संदर्चन में दोलन तल की जिसा तथा धुर्वन तल की जिसा के बीच का कुन होता है तो इंदर्चन का बीच का कुन का मान होता है तो पाई वाई 2 यानि कि 90 डिगरी तो 42 का जो है सही आंसर होगा यहां पर B 90 डिगरी तो उमेद करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो पसना आया होगा अगर वीडियो पसना आया है तो वीडियो को लाइक कीजे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे यहां तक देखने के लिए धन्यवाद